आज के इस वीडियो में हम आपको ब्लाउज पर चिट बटन लगाना सिखाएंगे। तो इन्हें हम चिट बटन, press button या snap button भी बोलते हैं। तो आप किसी भी ड्रेस पर इसी तरह से ये बटन लगा सकते हैं, लेकिन हम आपको ये ब्लाउज पर लगाकर दिखा रहे हैं किस तरह से आप चिट बटन लगा सकते हैं। बटन लगाने के लिए हम इस पर निशान लगा लेते हैं। तो ये नेकलाइन फिनिश करने के लिए जो हमने बायस पट्टी अटैच की है, इस पर बटन लगाना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसकी थोड़ा सा नीचे की तरफ हम निशान लगा लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमने निशान लगा लिया है। अब यहाँ से हम एक एक इंच पर निशान लगा लेते हैं जहां पर हमें बटन अटैच करना है। तो इसी तरह से हम एक एक इंच पर निशान लगा लेते हैं। तो ये हमने निशान लगा लिए हैं। अब इसी तरह से हम दूसरे साइड भी निशान लगा लेंगे। तो इस पट्टी को हम इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे और इस तरह से हम बराबर से दूसरे साइड भी निशान लगा लेंगे। तो निशान बिल्कुल आप बराबर से लगाएं, तभी बटन सही तरीके से लगेंगे। तो ये देखिए, हमने दूसरे साइड भी बराबर से निशान लगा लिए हैं। तो देखिए, इन बटन के तीन पार्ट होते हैं। तो एक पार्ट ये होता है जिस पर इस तरह से तीखी नोक निकली रहती है, ये देखिए, और एक पार्ट इस तरह से होता है और एक पार्ट ये इस तरह से ऊपर की तरफ इसमें हुक निकला रहता है। तो अब हम ब्लाउज पर ये बटन अटैच करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से ये पट्टी आएगी ब्लाउज की। तो इसकी जो नीचे वाली पट्टी है, पहले हम उस पर बटन अटैच कर लेते हैं। तो इस पट्टी पर ये वाला बटन अटैच होगा जिसमें सेंटर में इस तरह से होल बना हुआ है, ये वाला बटन अटैच करेंगे हम इस पर। तो इसके साथ में ये वाला बटन लगेगा जिस पर ऊपर की तरफ इस तरह से हुक निकले हुए हैं। तो ये इसके पीछे की तरफ इस तरह से लगेगा, इस तरह से लगेगा और इस तरह से एक पार्ट बनकर तैयार होगा। और ये वाला बटन जिसके ऊपर की तरफ इस तरह से हुक निकला हुआ है, वो हम इस साइड अटैच करेंगे इस तरह से, और ये वाला इस साइड लगेगा। तो इस तरह से एक पूरा बटन बनेगा। ये बटन अटैच करने के लिए हम सिलाई मशीन में इस तरह से ये जो धागे की लंबाई कम ज्यादा करने का बटन होता है, इसकी हेल्प से हम ये बटन लगाएंगे। तो इसे हम खोल लेते हैं। इसकी हेल्प से हम बहुत ही सफाई से और बहुत ही आसानी से ये बटन अटैच कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से ये हमने निकाल लिया है इसे।
तो ये देखिए, ये हमने इसे रख लिया है। तो इसकी हेल्प से हम बटन लगाएंगे और इस तरह से मसाला कूटने की कूटनी हर घर में मिल जाती है बहुत ही आसानी से। तो इसमें इसकी सहायता से हम ये बटन लगाएंगे। तो हम आपको इस साइड पहले एक बटन लगाकर दिखा देते हैं कि किस तरह से आपको बटन लगाना है। तो ये देखिए, इस साइड हम बटन लगाएंगे। तो पहले ये जो इस तरह से हुक निकला हुआ है ऊपर की तरफ, इसे हम इस पट्टी के पीछे की तरफ से निकालेंगे। तो जहां पर हमने निशान लगाया है बिल्कुल उस निशान के इस तरह से नीचे की तरफ से हम ये वाला पार्ट निकालेंगे। तो इसे आप पीछे की तरफ से इस तरह से हल्का सा दबाएं जिससे कि इसके जो हुक हैं वो आगे की तरफ निकल आए। तो इस तरह से इसे बराबर से निशान पर लगाएं और इस तरह से दबाकर इसके हुक ऊपर की तरफ निकाल लें। तो ये देखिए, इस तरह से ब्लाउज के ऊपर की तरफ निकल आया है। अब हम इस पर ये वाला पार्ट लगाएंगे। तो ये जो सेंटर में होल वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट हम इसकी तरफ लगाएंगे और ये वाला पार्ट ऊपर की तरफ रहेगा। तो इसे हम इस तरह से लगाएंगे और ये बहुत ही ध्यान से आपको लगाना है कि जो हुक है वो इस बटन के अंदर अच्छी तरह से सेट हो जाने चाहिए। इस तरह से लगाएं इसे। और अब हम इसे इस तरह से फर्श पर रखेंगे या फिर किसी भी हार्ड जगह पर आप इस तरह रख के इसे हाथ से इस तरह से पकड़ के रखें और इसे हम इस साइड से बटन के ऊपर इस तरह से रखेंगे। तो इसे इस तरह से बराबर से रखें और अब इसकी सहायता से हम इसे हल्का सा इस तरह से ठोक कर इसे बटन को सेट कर देंगे। तो ज़्यादा जोर से आपको नहीं ठोकना है, नहीं तो बटन खराब हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से हल्के हाथ से आपको इसे बटन को दबा देना है जिससे कि बटन अटैच हो जाएगा। तो ये देखिए, ये हमने एक बटन लगा लिया है। तो इसी तरह से हम सारे बटन लगा लेंगे। तो हम आपको एक बटन और लगाकर दिखा देते हैं। तो ये देखिए, ये एक और बटन हमने अटैच कर लिया है। तो इसी तरह से हम सारे बटन लगा लेंगे। तो ये देखिए, ये हमने एक साइड सारे बटन लगाकर तैयार कर लिए हैं।
अब हम दूसरे साइड भी बटन लगाएंगे। तो ये वाली पट्टी इस तरह से आएगी। तो इस साइड हम ये वाले बटन लगाएंगे। तो इसके लिए हम ये जो हुक निकले हुए हैं, ये वाला जो पार्ट है, इसे हम इस साइड से लगाएंगे। तो देखिए इस साइड से हम इसे इस तरह से लगाएंगे और इसे भी हम बराबर से जो निशान लगा हुआ है उस निशान पर इस तरह से लगाएंगे और इस तरह से हम इसे पीछे की तरफ से दबाकर इसके जो हुक्स हैं वो दूसरे साइड निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस साइड ही निकल आए हैं हुक। तो इसे सही तरीके से सेट कर लें। तो जो निशान लगाए हैं बिल्कुल उसी निशान के बराबर से आपको इसे लगाना है। तो दोनों साइड हुक बराबर से लगेंगे तभी बटन सही तरीके से बैठेगा। तो अब हम ये वाला जो बटन है इसे हम इसके ऊपर इस तरह से सेट करके रखेंगे। तो इसे आप बिल्कुल बराबर से सेट करके रखें। तो इस तरह से रखेंगे और अब इससे हम इस तरह से इसके ऊपर बराबर से रखेंगे बटन के ऊपर और यहाँ से भी हम इसे इस तरह से हल्के हाथ से इस तरह से ठोक कर इसे लगा लेंगे। तो देखिए ये हमारा बटन अटैच हो गया है इस तरह से। तो इसी तरह से हम सारे बटन लगा लेंगे इस साइड। अगर आपको कुछ समझ में ना आए या फिर आपको कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ये देखिए ये हमने दूसरे साइड भी इस तरह से ये बटन लगाकर तैयार कर लिए हैं।
अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। साथ ही और नए स्टिचिंग के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही सब्सक्राइब बटन के पास में जो बेल आइकन का बटन है उस पर भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे ही जैसे ही हम नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके साथ ही हम आपको और नए नए ब्लाउज की डिजाइन सिखाएंगे, तो वो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।